So hey guys welcome back to the ergreat YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम एक ऐसा Digital clock बनाएंगे जिसमें केवल टाइम ही नहीं, उसमें Day, Date और Temperature सब कुछ बताएगा। गाइस मैं एकदम बहुत ही डिटेल में समझाऊंगा बनाना और बहुत ही इजी है इसे बनाना। आप घर पे बनाना चाहो ना तो खुद से बना सकते हो इसे, मैं पूरा डिटेल में बनाऊंगा। तो आइए गाइज इस प्रोजेक्ट को बनाना स्टार्ट करते हैं। इस प्रोजेक्ट को बनाने के लिए हमें मात्र तीन पार्ट्स को ही लेना है। पहला है रियल टाइम क्लॉक मॉड्यूल, जिसे RTC Module बोलते हैं शॉर्ट फॉर्म में। यह है DS3231 का मॉड्यूल जो कि एकदम accurate time और सबसे एक्यूरेसी के साथ में बताता है। दूसरा है Arduino Nano, जिसमें हम कोड अपलोड करेंगे। और तीसरा है Display Board. यह Display Board का नाम है Max7219 का Display Board. और गाइज हमें कुछ कनेक्टिंग वायर्स लेना है। उसके बाद आइए इन सारे पार्ट्स को हम इंटरकनेक्ट करते हैं, यानी कि वायरिंग्स करते हैं एक दूसरे में। वायरिंग्स मैं एनिमेशन के मदद से पहले समझाने जा रहा हूं, बहुत ही आसान तरीके से एज ऑलवेज मैं समझाता हूं। तो उसके लिए देखिए, सबसे पहले हम RTC Module को कनेक्ट करेंगे। RTC Module के VCC वाले पिन को हमें VCC में कनेक्ट कर देना है, यानी कि 5 वोल्ट में कनेक्ट कर देना है Arduino Nano के। और ग्राउंड वाले पिन को कनेक्ट करना है ग्राउंड से। उसके बाद जो SDA का पिन है हमारा RTC Module का, वो हमें Arduino Nano को ये 4 में कनेक्ट करना है और SCL के पिन को हमें ये 5 में कनेक्ट करना है। और बस RTC Module में हमें चार ही वायर्स कनेक्ट करने थे तो चार कनेक्ट हो गया। नेक्स्ट में अब हमें Max7219 के Display Board के VCC वाले वायर को हमें 5 वोल्ट में कनेक्ट कर देना है, यानी कि पॉजिटिव वाले में। और जो ग्राउंड है उसे हमें नेगेटिव से कनेक्ट कर देना है। बाकी जो DIN पिन है डेटा इन का, वो हमें D11 में कनेक्ट करना है। चिप्स का पिन हमें D10 में, और जो clock वाला पिन है हमारा Max7219 Display Board का, वो हमें D13 में कनेक्ट करना है। गाइज कितना आसान था ना हमारा वायरिंग, आप देख सकते हो कुछ इस तरह से हमें सारे वायर्स कनेक्ट कर लेने हैं। और मैं इन सारे वायर्स को इस Bread Board में कनेक्ट कर दिया कुछ इस तरह से। अब चलिए इसमें कोड अपलोड करते हैं।
अभी मैं जो भी कोड अपलोड करूंगा वो सारा कोड डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहां से डाउनलोड कर लेना। जब उस कोड को डाउनलोड करोगे तो कुछ इस तरह से जिप्ड फाइल में रहेगा आपका कोड, ये रहा। और उसे पहले अनजिप करना है। अनजिप करने के लिए आपको क्या करना होगा, राइट क्लिक करना है और यहाँ पे एक्सट्रैक्ट ऑल लिखा हुआ है उस पर क्लिक कर देना है। और ये देखिए पाथ पूछेगा कि कहाँ पे आप एक्सट्रैक्ट करना चाहते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे एक्सट्रैक्ट करना चाहता हूँ तो एक नया फाइल बन गया और इसमें हमारा टोटल तीन दिख रहा होगा, लेकिन तीन में से एक फाइल है। इस फाइल को इधर उधर मत करना, डिलीट भी मत करना, नहीं तो फिर अपलोड नहीं होगा कोड। यहाँ पर दो कोड हम अपलोड करेंगे। अगर आपने DS3231 का मॉड्यूल नया खरीदा है तो उसको टाइम सेट करने के लिए भी हम कोड अपलोड करेंगे और टाइम इस Display Module पे Temperature वगैरह शो कराने के लिए भी अपलोड करेंगे। तो कोड अपलोड करने के लिए हमें Arduino IDE के सॉफ्टवेयर को ओपन करना है। मैंने ओपन कर लिया इस सॉफ्टवेयर को और यहाँ पर देखिए ये ओपन हो रहा है। अभी ओपन होने के बाद हमें कोड को इंपोर्ट करना होगा।
गाइज सबसे पहले मैं बता दूं कि इस DS3231 के मॉड्यूल को अगर आपने नया खरीदा है तो इसमें टाइम सेट करने के लिए जो आपका विंडोज़ में टाइम होगा ना, वो सेट करने के लिए हमें एक कोड अपलोड करना होगा। पिंस डायग्राम वगैरह सब वही रहेगा, आपको कुछ नहीं करना है। ये फोर और ये फाइव में होना चाहिए एस डी ए और एस सी एल का। तो कोड जो है हमारा, जो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वो हमें यहाँ से लेना है। मैं गया यहाँ पे और हाँ ये देखिए, सबसे पहले DS3231 time set वाले कोड को यहाँ पे ओपन करना है। इस मॉड्यूल में कोड अपलोड करने के लिए कुछ इस तरह का कोड आ जाएगा छोटा सा, और इसे हमें अपलोड करना है। अपलोड करने के लिए आपको लाइब्रेरी इंस्टॉल करना होगा, एक आरटीसी लाइब्रेरी, उसे इंस्टॉल कर लेना। स्केच में जाके इंक्लूड लाइब्रेरी और मैनेज लाइब्रेरीज में जाके इंस्टॉल कर लेना। अगर आपको नहीं पता कैसे इंस्टॉल करना है, आपको डिटेल में समझना है तो प्रीवियस वीडियो आप देख लेना, लिंक उसका भी डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। गाइज फिलहाल इस कोड को मैं अपलोड कर देता हूं, Arduino Nano और पोर्ट को मैं सेलेक्ट कर लेता हूं कॉम टेन, और अपलोड बटन पे मैंने क्लिक कर दिया और ये देखिए कोड हमारा अपलोड हो रहा है। बस कुछ ही क्षणों में कोड आपका अपलोड हो जाएगा। डन अपलोडिंग यहाँ पे लिख दिया है, लेकिन टाइम अपलोड हुआ कि नहीं हुआ उसे देखने के लिए हमें यहाँ पे सीरियल मॉनिटर में देखना होगा। इस पे क्लिक करोगे तो देखिए यहाँ पे टाइम और डेट शो करेगा हमारा, जो कि इस मॉड्यूल में अभी ये ही डेट चल रहा है। देख सकते हो आप यहाँ पे अभी बज रहा है मेरे Laptop पे भी सत्रह बजकर उनतीस मिनट, यानी कि पाँच बजकर तीस मिनट। ये अभी कुछ सेकंड्स। गाइज मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि जब आप अपलोड करोगे ना तो एकदम एग्जैक्ट 10 सेकेंड पहले हमारा यह मॉड्यूल सेव करके रखता है। तो ये देखिए टाइम यहाँ पे हमारा शो कर रहा है। अब हमें इस डिस्प्ले में शो कराने के लिए आ, कोड अपलोड करना होगा। उसके लिए जाना है फाइल में, फिर से ओपन में, और मैंने दूसरा कोड जो दे रखा है यहाँ पे वो कोड ये रहा, Temperature एंड टाइम वाला। तो Temperature एंड टाइम वाले पे ओपन करना है और कुछ इस तरह का दूसरा कोड ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको कोई सा भी कुछ भी सेटिंग नहीं करना है। चाहे तो मैं बताता हूँ क्या-क्या सेट करना है। एम डी पारोला का एक लाइब्रेरी इंस्टॉल करना है, जो कि मैं कई वीडियोस में इंस्टॉल करने बता चुका हूँ। M D max seven two one nine या फिर सेवन टू एक्स एक्स वाले को इंस्टॉल करना है, और ये DS3231 वाले का भी लाइब्रेरी इंस्टॉल करना होगा। अगर लाइब्रेरी इंस्टॉल करने नहीं आता है तो प्रीवियस वीडियो आप जरूर देखो, मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। और जो मैंने डेटा भी डिलीट करने नहीं बोला ना, वो डेटा यहाँ पे लिखा हुआ है फॉन्ट अंडरस्कोर डेटा। इस यहाँ पे अगर वो डेटा नहीं रहेगा ना तो यहाँ पे एरर दिखा देगा, बोलेगा कि पहले इस डेटा को उस फाइल में लाओ तभी कोड अपलोड होगा। तो वो आ, कोड मैंने ऑलरेडी दे रखा है वह फाइल, तो वहाँ से हटाना मत। अब इसे हमें अपलोड करना है, डायरेक्ट अपलोड के बटन पे क्लिक कर देना।
यहाँ पर मेरा डायरेक्ट कोड अपलोड हो जाएगा, क्योंकि देखो ये font data no such library दिखा रहा है मेरा यहाँ पे, क्योंकि जो फाइल था वो कहीं और से मैंने इंपोर्ट कर लिया, मुझे लगता है ये वाला कोड। मैं अब उसी कोड को इंपोर्ट करता हूँ। ये देखो यहाँ पे, या जैसे ये फाइल है हमारा, तो इसके जस्ट नीचे होना चाहिए कोड वाला फाइल। तो ये मुझे लग रहा है मैंने गलत जगह वाला उठा लिया। मैं उठाता हूँ temperature and time max, ये और यहाँ पे होना चाहिए वो फाइल, तो मुझे मूव करके वहाँ रखना होगा। बाय द वे मैं चलो मूव करके दिखा देता हूँ सारा प्रोसेस, आप देखना ध्यान से, सब चीज़ समझ में आ जाएगा। आ, मैं कहना क्या चाह रहा हूँ और करना क्या चाह रहा हूँ। ये देखिए ये रहा फाइल हमारा, और ये फाइल यहाँ पे आ चुका है, जबकि ये फाइल यहाँ पे होना चाहिए। यहाँ से कंट्रोल एक्स और यहाँ पे कंट्रोल भी। ये फाइल अभी हम अपलोड कर रहे हैं ना, तो इसके जस्ट नीचे होगा तभी अपलोड होगा। बस अब यहाँ से कट कर दे रहा हूँ मैं, और अब देखना मैं कंपाइल कर देता हूँ और कंपाइल भी हो जाएगा और अपलोड भी हो जाएगा, देखना अभी। इसीलिए फाइल सही जगह पे होना बहुत ही इम्पोर्टेंट है, इधर से उधर मत करना फाइल को। देखिए ये कंपाइलिंग हो चुका है। अब मैं फिर से इसे अपलोड कर देता हूँ और ये अपलोड भी हो जाएगा। सो गाइस फाइनली हमारा कोड अपलोड हो चुका है, आप देख सकते हो, और इस Display Board पे भी दिखा रहा है टाइमिंग वगैरह। आप देख सकते हो यहाँ पे पाँच बजकर तैंतीस मिनट दिखा रहा है Display Board पे, और Laptop पे भी पाँच बजकर तैंतीस मिनट अभी हो रहा है। और यहाँ पर देखिए जैसे ही एक एक मिनट में आपका temperature वगैरह शो करता रहेगा, Date और temperature. देखिए यहाँ पर पाँच तैंतीस से चौंतीस जैसे ही होगा वैसे ही temperature आपका शो करेगा। देख सकते हो आप, जैसे ही नेक्स्ट मिनट हुआ वैसे ही हमारा दिन भी शो किया, और इसमें अब हमारा Date शो करेगा। ये स्क्रॉल करेगा, हर एक मिनट में अपडेट होकर के दिखाता रहता है। अब देखिए ये 27.5 डिग्री सेल्सियस दिखाया temperature, और ये फ़ारेनहाइट में भी दिखाया। तो कुछ इस तरह से यहाँ पे temperature, time, Date सारा चीज़ दिखा रहा है। और ये मैंने लगा दिया इस थ्री डी प्रिंटेड बॉक्स में। अगर आप चाहे इसे खरीदना तो आप मुझसे ऑर्डर करवा सकते हो, मैं प्रिंट करके पार्सल करवा दूंगा। उसके लिए ज़्यादा जानकारी के लिए आप मुझे व्हाट्सएप पे भी कांटेक्ट कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है। तो I hope guys ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई तो इस वीडियो को LIKE कर दो, और चैनल को आपने अभी तक SUBSCRIBE नहीं किया है तो SUBSCRIBE करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लो। बाय गाइज, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।